Hello everyone, I am Ruby and welcome back to my channel Taramadhu ki Rasoi. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Baking के ऐसे सस्ते, टिकाऊ और इम्पॉर्टेंट bakingtools के बारे में बताऊंगी जो मेरे पास मेरी शुरुआत से लेकर अब तक हैं और इन्हीं से मैं अपना अभी भी काम करती हूँ और बहुत ही अच्छा ये रिस्पॉन्स दे रहे हैं। बहुत महंगे भी नहीं हैं और रिजल्ट तो आप मेरे वीडियोस में देखते ही हैं। तो आज मैं एक एक करके आपको इन सभी की नॉलेज दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, जब हमें cake बेक करना होता है तो सबसे जो ज़रूरी चीज़ होती है वो होता है OTG। और मैं ये नहीं कहती कि अगर आप cake Baking करना चाहते हैं तो आप एक OTG या ओवन खरीद के ले आइए। हो सकता है किसी की फाइनेंशियल कंडीशन ऐसी ना हो कि वो OTG afford कर सके, तो आप गैस पर कढ़ाई कुकर में भी अपना cake बना सकते हैं। और cake बनाने के लिए भी आपको महंगे महंगे जो cake के बर्तन आते हैं अलग अलग शेप और अलग अलग साइज़ के, उनकी भी ज़रूरत नहीं है। आप जो स्टील के नॉर्मल कटोरे पतीले आते हैं ना, जिनका फ्लैट सरफेस हो बस, आप उसमें भी अपना काम कर सकते हैं। इवन जो डोंगा आता है ना फ्रेंड्स, मैंने तो उसमें भी डॉल cake का जो स्पॉन्ज होता है वो रेडी किया हुआ है, उसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो मैं कोई महंगे बर्तन, महंगा OTG कभी भी यूज़ नहीं करती। हाँ, मैंने OTG लिया है एक बजाज का अपना 50 लीटर का, वो मैंने इसलिए लिया है फ्रेंड्स, कभी-कभी बल्क में ऑर्डर आ जाते हैं और मेरे दो ही हाथ हैं और मेरे पास कोई मेरे वर्कर नहीं है, तो मुझे बहुत काम करना पड़ता है जनरली, तो मैं उसे यूज़ भी नहीं करती हूँ फ्रेंड्स। मैं अभी तक अपने इस राउंड electric oven में ही अपना cake बेक करती हूँ। कभी एक ऑर्डर है, दो ऑर्डर है, तो मैं उस OTG को कभी यूज़ नहीं करती, मैं इसी को यूज़ करती हूँ। मुझे इसका रेस्पॉन्स, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा लगता है और इसकी डिटेल जानकारी अभी मैं आगे वीडियो में आपको दूंगी, इसकी प्राइसिंग भी बताऊंगी, इसका लिंक भी दूंगी। और फ्रेंड्स, ये मैंने लिया था आज से करीबन 12 साल पहले और ये अब तक वैसे ही काम कर रहा है। इसकी लीड थोड़ी सी जो वायर होती है वो ख़राब हो गई थी, तो फिर मैंने बीच में चेंज करवाई क्योंकि मुझसे गलती से वो लीड इसी से टच हो गई थी और वो जल गई, तो बस वही इसमें अभी तक प्रॉब्लम आई है, अदरवाइज़ इसका रिजल्ट बहुत ही परफेक्ट है। मैंने इसे तो फ्रेंड्स, क्योंकि मैं आर्मी बैकग्राउंड से हूँ, तो मैंने कैंटीन से ख़रीदा था और ये करीबन 700-800 रुपये का था फ्रेंड्स, बट अब ये वहाँ नहीं आता। अब आप इसे ऑनलाइन अमेजन पे ले सकते हैं। इसका मॉडल भी चेंज हो गया है, शेप भी अब ऐसी नहीं आती, कुछ अलग स्टाइल का आता है, बट काम ये बहुत अच्छा करता है। I hope आप में से बहुत लोगों के पास होगा, ये हमारी मम्मी वगैरह यूज़ करती थी। और इसमें ब्रेड का पिज़्ज़ा, जो ब्रेड होती है वो, कुकीज़, टार्ट और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें बनती हैं फ्रेंड्स। टी टाइम cakes भी इसमें बहुत अच्छे बनते हैं और cake तो बनता ही है। तो ये इसकी जानकारी मैं अभी आपको दूंगी, तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आता है क्रीम को बीट करने वाला इलेक्ट्रिक बीटर। I hope बहुत सारे लोग अभी तक इस कंफ्यूजन में हैं कि कौन सा बीटर लें, मेरे पास ये है तो मैं क्या करूं। देखिए फ्रेंड्स, हैंड विस्कर जो होता है, मैं अभी आपको दिखाती हूँ।
ये जो हैंड विस्कर होता है फ्रेंड्स, ये बैटर तो बहुत अच्छे से बीट कर देता है, मिक्स कर देता है, क्रीम भी बीट कर देगा अगर आप cake बनाना चाहते हैं, बट आपकी हाथों की एक्सरसाइज तगड़ी होगी और मेहनत भी बहुत लगेगी। और कभी-कभी क्रीम इससे विप होती है फ्रेंड्स, कभी नहीं भी होती, क्योंकि क्रीम के जो, जो उसका टेम्परेचर है उस पर डिपेंड करता है। क्योंकि अगर क्रीम हल्की ठंडी हुई, आप इससे बीट कर रहे हैं, गर्मा ही आ गई उसके अंदर, तो क्रीम अपने टेक्सचर पे आते आते मेल्ट हो जाएगी। तो इसको यूज़ करने की बहुत ही स्पेशल ट्रिक है और बहुत खास बातों का ध्यान रखना पड़ता है और एक्सरसाइज भी बहुत होती है और कंटिन्यूस करना पड़ता है। तो मैं तो सजेस्ट करूँगी अगर आप आगे इस काम को बढ़ाना चाहते हैं तो इससे क्रीम बीट ना करें। एक आध cake की बात है तो कोई बात नहीं, दो चार लोगों की हेल्प लेकर के थोड़ा मैं कर रही हूँ, थोड़ा आप करो, कर सकते हैं, बट फॉर आगे के काम के लिए, आगे अपने इस प्रोफेशन को बढ़ाने के लिए ये आपको उतना हेल्प नहीं करेगा। आता है ये चालीस पैंतालीस का है, ले लीजिए cake के बैटर को मिक्स करने में या थोड़ी बहुत क्रीम करनी हो तो हेल्प करेगा, बट ओवरऑल मेन काम के लिए ये आपको हेल्प उतना नहीं करेगा। तो उसके लिए आपको चाहिए होगा इलेक्ट्रिक बीटर। और फ्रेंड्स मेरे पास शुरू से ये इलेक्ट्रिक बीटर है, मतलब मैंने अपने चार पांच cake अपने हैंड इससे बीट करके बनाए, बट मेरी क्रीम जो है बाद में मेल्ट हो जाती थी, क्योंकि क्रीम इससे कभी अच्छी उस लेवल की नहीं बनती जो बीटर से बनती है। फिर मैंने सोचा cake के ऑर्डर्स आने लगे हैं तो मैं अपना पैसा खर्च नहीं करूँगी। जब मेरे पास मेरे cake की इनकम हो गई तब मैंने उसको इकट्ठा करके 1800 का ये प्रेस्टीज का इलेक्ट्रिक बीटर लिया। इसके संग दो ये ब्लेड्स आते हैं और दो हुक्स भी आते हैं आटा वगैरह गूंदने के लिए, बट मैंने उसे कभी यूज़ नहीं किया, मैं यही यूज़ करती हूँ। और फ्रेंड्स जो लोग भी ये सोच रहे हैं कि मुझे इलेक्ट्रिक बीटर लेना चाहिए या नहीं, अगर आपका इंटरेस्ट है cake बनाने में, cake को सजाने में, तब आप एक बार अपना इन्वेस्टमेंट करके इस इलेक्ट्रिक बीटर को ज़रूर लीजिए। मैं ये नहीं कहूँगी ये लीजिए, आप कोई और भी अपने बजट में जो आता है वो ले सकते हैं, बट ये 1800 का मुझे मिला था, अभी ये 2200-2300 का आता है। और ये फ्रेंड्स प्रेस्टीज का इलेक्ट्रिक बीटर है और इसकी 300 वॉट की कैपेसिटी है और आराम से ये एक लीटर तक की क्रीम एक बार में विप कर देता है। ज़्यादा मैं इसलिए नहीं कहूँगी क्योंकि बहुत देर तक इसे फिर घुमाने से ही गर्म हो जाता है, तो थोड़ी थोड़ी करके आप बैचेज में क्रीम विप कर सकते हैं। मैंने तो अपने फ्रेंड्स पाँच पाँच के जी के ऑर्डर्स भी इसी से किए हैं। थोड़ी क्रीम विप कर ली, जब ये ठंडा हो गया फिर थोड़ी और कर ली, तो बहुत अच्छा काम करता है। तो ऐसे ही फिलिप्स का आता है, बजाज का आता है, बहुत सारे अलग अलग ब्रांड्स के आते हैं। तो आप कोई भी बीटर लें, मैं ये नहीं कहती मेरा ही लें, बट 300 वाट से आपका बीटर ज़्यादा का होना चाहिए, 300 वाट से कम का नहीं होना चाहिए। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स, मोटर में पावर आ जाती है और जो क्रीम है वो तेज अच्छे से बीट हो जाती है। अगर हम उसको कम वाट के बीटर से बीट करेंगे, मान लीजिए आपके पास कोई 200 वाट या 150 वाट का इलेक्ट्रिक बीटर है, आप उससे ट्राई कर रहे हैं, तो उसमें इतनी पावर नहीं होगी और जब तक आप उसको काफ़ी देर तक लगाएंगे क्रीम जो है वो गर्म हो चुकी होगी। तो कम वाट के बीटर से क्रीम विप हो जाएगी अगर कैसे तैसे, तो वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगी क्योंकि वो अपनी स्टेबिलिटी में आई नहीं होगी।
तो इस बात का खास ध्यान रखें 300 वाट या उससे ज़्यादा का इलेक्ट्रिक बीटर होना बहुत ज़रूरी है for the perfect stiffness of cream. Otherwise cream जो है बीच बीच मेल्ट होगी, फ्लावर अच्छे नहीं बनेंगे और बहुत सारी ब्ला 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 प्रॉब्लम्स आपकी क्रीम से रिलेटेड आएंगी। तो बेटर है अगर इस काम में आगे बढ़ रहे हैं तो एक इलेक्ट्रिक बीटर ले लें, बहुत काम करता है। मेरा तो अभी तक ख़राब नहीं हुआ, दो साल हो गए हैं। उससे पहले तो मैंने बताया ना जैसे अपने चैनल पर कि दो साल पहले से ही मैंने अपना ये काम शुरू किया है सेलिंग का, अदरवाइज़ मैं घर के लिए ही बनाती थी और घर के लिए तो मैं हैंड विस्कर से बना ही लेती थी, बट बहुत मेहनत लगती थी, तीन चार लोगों की मदद लगानी पड़ती थी। तो इलेक्ट्रिक बीटर ज़रूर लें। कम वॉट का है तो देखिए अब तो आपके पैसे उसमें लग गए, कोई बात नहीं, उसे छोड़िए, आगे काम करना है तो 300 वाट या उससे ज़्यादा का लें। अब फ्रेंड्स मेरे पास एक और इलेक्ट्रिक बीटर है, क्योंकि मेरा काम फ्रेंड्स अब बढ़ गया है तो मुझे कभी-कभी क्या होता है, मैं अगर इसमें पकड़ के खड़ी रहूँगी क्रीम को बीट करने में तो मेरा बहुत टाइम जाता है। उस समय तक मैं अपना बैटर बना सकती हूँ और भी काम कर सकती हूँ। मुझे अपनी ऑनलाइन क्लासेस लेनी होती हैं, दो दो चैनल का काम करना होता है, तो मेरे पास वर्क लेवल ज़्यादा है। तो मेरे पास फ्रेंड्स एक stand mixer भी है, मैं अभी आपको दिखाती हूँ, और वो अगारो का है, आप वो भी परचेज़ कर सकते हैं। उसकी कॉस्ट सेवन ट्रिपल नाइन है, यानी कि एट थाउजेंड का वो है, और उसमें पाँच लीटर का वो बाउल की कैपेसिटी है, और उसमें आराम से आप दो तीन के जी की क्रीम एक साथ विप कर सकते हैं। वो गर्म भी नहीं होती क्योंकि उसमें फोर्टीन हंड्रेड what की पावर है। तो मैं अभी आपको उसे दिखाती हूँ, वो भी अच्छा है। अगर आपका बड़ा प्रोफेशन आप करने की सोच रहे हैं बेकरी वगैरह शॉप की, तो आप वो लीजिए, अदरवाइज़ घर में homebaker बन के एक दो एक दो cake बनाने की सोच रहे हैं तब आप ये लीजिएगा। तो ये है फ्रेंड्स मेरा वो अगारो का stand mixer. इसका पूरा डिटेल रिव्यू मैंने अपने चैनल पर शेयर किया हुआ है, और इससे क्रीम विप करके मैंने cake भी बनाया है, कस्टमाइज cake. तो आप देख सकते हैं इसकी पूरी वर्किंग फंक्शन, ये कैसे काम करता है। तो अगर आपका काम आगे बढ़ने वाला है तो इसको ज़रूर परचेज कीजिएगा। ये एट थाउजेंड का आता है फ्रेंड्स। और वो जो इलेक्ट्रिक बीटर है जिससे आप एक दो एक दो cake, पाँच के जी तक के cake भी दिन में आराम से निकाल सकते हैं, वो आपको दो हज़ार तक का पड़ेगा। तो और अब बारी आती है फ्रेंड्स turntable की। ये मेरे पास फ्रेंड्स शुरू से है, मतलब दो साल पुराना है ये मेरा। ये मैंने ऑनलाइन लिया था फोर फिफ्टी रुपीज़ का। हो सकता है शॉप में आपको ये चार सौ रुपये में मिल जाए, ऑनलाइन में आप पाँच सौ का आ रहा हो। बट ये प्लास्टिक का turntable होता है और ये इस तरीके से घूम करके काम करता है। और मेरे बहुत सारे शुरुआत के वीडियोज़ में आप देखेंगे मैंने इसी पर cake बनाया है। बट मुझे कभी-कभी इससे ना प्रॉब्लम आती थी क्योंकि इसकी जो वॉशर होती है वो थोड़ी सी घिस जाती है, तो इस तरीके से रोटेट होने में कभी-कभी दिक्कत आती थी। अभी तो मैंने इसको क्लीन करके इसकी वॉशर में ऑयल वॉयल डाल के इसे ठीक किया हुआ है, तो कभी-कभी मैं इससे भी काम कर लेती हूँ। तो देखिए कोई ज़रूरी नहीं है महंगा सा कोई सामान लाने की, एक साढ़े चार सौ से पाँच सौ रुपये के turntable में भी आप अपना काम कर सकते हैं। बट जैसा मैंने बताया मेरा काम अब थोड़ा आगे बढ़ गया है, तो मैंने फिर एक चौदह सौ रुपये का फ्रेंड्स ये ख़रीदा। मैंने सिलचर से ख़रीदा था, जहाँ मेरी हस्बैंड की पहले पोस्टिंग थी, तो वहाँ मुझे कॉस्टली ही मिला था क्योंकि वहाँ जनरली कॉस्टली चीज़ें आती हैं। हो सकता है ये हज़ार बारह सौ का आपका मिल जाए, और ये काफ़ी हैवी होता है फ्रेंड्स। बट अगर आपने ये एक बार ले लिया ना तब आपको दोबारा किसी भी टर्न टेबल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसका कोई पेंट नहीं जाता फ्रेंड्स, ये स्टील का है। और इसके संग ये नीचे स्टैंड होता है, ये हट जाता है और इसके अंदर एक वॉशर होती है, जो स्पिन व्हील वगैरह हम घुमाते हैं ना, जिसमें बॉल्स होती हैं, ये उस सिस्टम से घूमता है। तो कभी भी इसके ये जो घूमने की पावर है ना, ये ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि ये बॉल्स होती हैं इसके अंदर। और कोई पेंट नहीं है तो कितना ही धोएं cake बनाने के बाद कुछ भी इसमें से जाने वाला नहीं है। मैंने बीच में एक गलती से फ्रेंड्स एक बार टेप लगा दी थी, मेरा cake बहुत बड़ा था, वो हिल रहा था, तो टेप लगा दी थी ताकि बोर्ड चिपका रहे, हिले नहीं। तो बस वो टेप का ही मार्क है, वो धीरे से चला जाएगा अगर मैं इसको ऐसे खुरचूंगी। तो ये मेरे को फ्रेंड्स मिला था चौदह सौ का, बट ये बारह सौ से ग्यारह सौ रुपये में आपको आराम से मिलेगा। और एक बार ले लीजिए फ्रेंड्स, फिर दोबारा कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है कभी भी। और बड़ा cake हो छोटा cake हो आराम से आएगा। ये देखिए, ये सिक्स और ये ग्यारह इंच का डायमीटर है, तो आप सोच सकते हैं कितने बड़े बड़े cake भी मेरे इस पे बन जाते हैं। और मैं बनाती हूँ जनरली अपने। और जब काम करने के बाद गंदा हो जाए तो आप इसे पानी से ऐसे धो लीजिए, सर्फ लगा करके बिल्कुल क्लीन हो जाता है। तो आपके ऊपर है फ्रेंड्स, साढ़े चार सौ रुपये का ये लेना चाहें तो ये ले सकते हैं, बेस्ट है। बहुत cake मैंने इसमें भी बनाए हैं, ईजिली अवेलेबल है ऑनलाइन भी और शॉप्स पे भी। और अगर आपको क्रीम वगैरह Icing करने में थोड़ी दिक्कत आती है और थोड़ा महंगा आप काम कर सकते हैं तो ये वाला टर्न टेबल लीजिए। और इसको फ्रेंड्स एक बार रोटेट कर दिया ना, ये खुद बंद नहीं होता है, इसको बंद करना पड़ता है, जबकि ये दो तीन राउंड में बंद हो जाता है। तो थोड़ी दिक्कत आती है Icing करने में, तो बीच बीच में ऐसे घुमाना पड़ता है। तो ये इस तरीके से। इसी कैटेगरी में फ्रेंड्स एक और टर्न टेबल भी आता है फाइबर का, वो मेरे पास नहीं है क्योंकि मैंने जैसा बताया मेरे पास दो ही टर्न टेबल हैं। वो इसके और इसकी रेंज के मीडियम बीच में आता है, 600 से 800 तक का आ जाता है और रोटेट भी अच्छा करता है इसकी तरह। और ये तो जहाँ आवाज़ कर रहा है ना उससे आवाज़ नहीं आती है, बट उसका एक ही ड्रॉबैक है कि थोड़े दिनों बाद जो फाइबर होता है उसके ऊपर पेंट की एक कोटिंग होती है वो उतरने लगती है, तो थोड़ा सा अनटाइडी लगता है। ऐसे घर के यूज़ के लिए तो आप ले सकते हैं, बट जैसे हम वीडियोज़ में दिखाते हैं तो थोड़ा अनटाइडी लगने से वो अच्छा नहीं लगता है। तो उसके लिए मेरी सजेशन तो आपको यही है कि आप प्लास्टिक का ले लें, नहीं तो बस 100-200 थोड़ा सा और खर्च करके आप ये स्टील वाला आराम से टर्न टेबल परचेज कर सकते हैं। और अब मैं आपको इस अपने राउंड electric oven के बारे में पास से बताती हूँ ये कैसे काम करता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरा वो राउंड electric oven और ये कम से कम 12 से 13 साल पुराना है और इसी तरीके का ये आता है। अब इसकी शेप और साइज़ अलग आने लगी है और इसके अंदर इस तरीके का है और यहाँ पर इसके अंदर एलिमेंट होता है जिससे कि ये हीट इसमें आती है, गर्म होता है और इसके ऊपर हमें अपना cake का बर्तन रखना होता है ताकि बर्तन जो है वो डायरेक्ट इससे कांटेक्ट में ना आए और cake आपका ना जले। तो मैं इसके अंदर cake रखती हूँ जनरली और लगभग 12 इंच के साइज़ का बड़ा गोल्ड टिन भी इसके अंदर आ जाता है। टी टाइम cake भी बन जाते हैं, पेपर कप्स भी, जो पेपर कप cake में हम बनाते हैं ना वो भी इसमें आराम से बन जाते हैं। स्क्वायर cake टिन भी आ जाता है, हर शेप का भी आ जाता है, इवन पिज़्ज़ा का बेस, कुकीज़, ब्रेड सब इसमें बन जाती है क्योंकि इसके ऊपर ये थोड़ी सी उठी हुई शेप है तो अच्छे से फूलने वाला भी काम इसमें आ जाता है ब्रेड वगैरह का। और देखने के लिए ये ट्रांसपेरेंट ऊपर से इसकी विंडो है, सो आपको बार बार इसे खोलना नहीं पड़ता because cake की Baking के दौरान अगर आप इसे खोलेंगे तो टेम्परेचर ख़राब हो जाता है। तो इस तरीके से तो ये दिखता है। अब यहाँ पर देखिए ये एक सॉकेट है जहाँ पर इसकी ये लीड जो है वो लग जाती है। ये टूट गया था, मैंने तो टेप से चिपकाया है। और यहाँ पर देखिए टेम्परेचर को कंट्रोल करने का नॉब है। यहाँ पर लाइट भी जलती थी फ्रेंड्स, बट अब ये ख़राब हो गई है, जलती नहीं है। और टेम्परेचर आप देख सकते हैं यहाँ पर हंड्रेड से one forty, one eighty, two hundred, two twenty तक है। और ये जो एरो है ना, जहाँ पर इसको मैं लगा देती हूँ तो वो टेम्परेचर पर ये Baking होती है। तो प्री हीट के समय में मैं वन एटी पर दस मिनट कर लेती हूँ, फिर जब cake बनाती हूँ तो इसे वन एटी पर कर करके cake बेक करती हूँ। तो इस तरीके से आप इसे ख़रीद सकते हैं फ्रेंड्स। अगर cake बनाना आपको अच्छा लगता है, आप इस काम को आगे बढ़ाना चाहते हैं, और नहीं तो अपने घर के लिए भी cake बनाना चाहते हैं, तो दो से तीन हज़ार या ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े तीन हज़ार के अंदर आप इसे ले लीजिए। गैस पर भी बना सकते हैं आप, OTG में भी, तो दोनों ही चॉइसेस हैं आपके पास। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो इसे ज़रूर परचेज़ कीजिएगा, बजाय महंगे महंगे बड़े साइज़ के और छोटे साइज़ के ओ टी जीज़ के। तो ये है फ्रेंड्स मेरे Baking के मेरे सस्ते टिकाऊ मेरे इंस्ट्रूमेंट्स, मेरे टूल्स, जिनसे मैंने शुरुआत की अपने cake Baking की, और अब मैं उसी प्रोफेशन को इन्हीं की मदद से आगे ले जा रही हूँ। तो हर चीज़ के बारे में मैंने आपको डिटेल में बता दिया है, चाहे इलेक्ट्रिक beater हो चाहे टर्न टेबल हो, आप अपने बजट के हिसाब से इलेक्ट्रिक beater ले सकते हैं, बट 300 what से आपको उससे ऊपर का ही लेना है, उससे नीचे का नहीं लेना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। वहीं turntable मैंने आपको 500 की रेंज का भी बता दिया, 1000 की रेंज का भी बता दिया, जो कि बेस्ट ऑप्शन है। और इनके बीच की जो रेंज है जिसमें फाइबर का turntable आता है, वो भी परचेज कर सकते हैं। मैं ऑफलाइन कोई क्लासेस नहीं लेती हूँ, ऑनलाइन ही लेती हूँ, तो मुझे ज़्यादा टर्न टेबल्स की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। तो यही दो हैं जिनमें मैं अब ये यूज़ करती हूँ। और वहीं पर Baking करने के लिए अगर आप कोई OTG का सोच रहे हैं कि गैस पर कुकर में अच्छे से cake बेक नहीं हो पाता है, तो आप एक सस्ता टिकाऊ ये राउंड electric oven ले सकते हैं। इसमें 12 इंची के साइज़ तक का cake बन जाता है, हर शेप का cake बनता है, हर चीज़ इसमें बनती है। इवन पेपर के मोल्ड्स में जो कप cake और टी टाइम cake होते हैं वो भी इसमें बनते हैं। तो अगर आपको Baking में आगे बढ़ना है तो आप इसकी मदद से बहुत आगे बढ़ सकते हैं। मैं तो अभी भी इसे यूज़ करती हूँ, जबकि मेरे पास OTG भी है, OTG भी है। तो I hope आज की दी गई मेरी सारी जानकारी आपके लिए यूज़फुल रही होगी। और जो लोग भी इस प्रोफेशन से अब जुड़ना चाह रहे हैं और आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन कि कहाँ पर हम अपना पैसा इन Baking के टूल्स और इंस्ट्रूमेंट को लेने में खर्च करें, इन्वेस्ट करें, ताकि हमें फ़ायदा हो, कोई भी लॉस ना हो और कोई भी चीज़ लेने के बाद कहीं और सुन करके हमें पछतावा ना हो। तो मेरी इन बातों का फ्रेंड्स बहुत ध्यान रखिएगा। जब भी कोई नई चीज़ परचेज़ करने जाएं तो इन बातों को ध्यान में रख करके ही आप अपनी कोई आगे की परचेजिंग कीजिएगा। और आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो, यूज़फुल लगी हो, इससे आपको नॉलेज मिली हो, तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके साइड में दिया गया जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिएगा। और आप चाहें तो फ्रेंड्स मेरा एक नया चैनल है Taramadhu डायरीज़, जहां पर मैं यूट्यूब से रिलेटेड बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियोस डा-, डालती रहती हूँ जानकारी से रिलेटेड, तो आप वहां भी जाकर विजिट करके उसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम और मेरे फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। बहुत सारा काम बता दिया।
तो आज के लिए गाइस बस इतना ही। मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नया सीखने के लिए, कुछ और नया जानने के लिए और कुछ और नया ट्राई करने के लिए। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.